हालो एवरीवन कैसे आप लोग उमीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास 12 इंगलेस का फ्लेमिंगो बुक से दूसरा पोयो किपिंग क्वाइट ठीक है इसके पोएट हैं पैबलो नेरोडा वो इट का नाम याद कर लीजिए फोशिन में डारेक इंका मेंचन रहता है ठीक है चलिए समझते हैं डिटेल में सबसे पहले इस पोयेम का थिल जालने क्या है इस पोयाई में जो हमारे पैबलो नुरेडा वो दो चीजों के बारे में पर में पर बात करते हैं सबसे पहला है quiet introspection चांथ के introspect करना इसका मेनिंग क्या है इस word को अगरे आप breakdown करें इंट्रों का मतलब आप जानते हैं किसी भी चीज के अंदर ठीक है और इस पेक मतलब किसी चीज को देखना तो आपने अंदर जाग के देखना कि हम लोग जो activity कर रहे हैं जो भी काम कर रहे हैं उसका क्या यूज है क्या उसका result आ रहा है ठीक है सही करने की गलत कर रहे हैं यह फिर के साथ चले जा रहे हैं यह अधर हम analyze करते हैं तो इसको क्या बोलते हैं इंट्रो एमांग human beings वह चाहते हैं कि हम लोग इस चीज़ को समझें कि हम जो human beings है वह आपस में connected है कि ठीक है कि connected है और हम लोग एक दूस्टे को समझें यह हमारे poet चाहते है ठीक है चलिए डिटेल में इस poem को पढ़के समझते हैं क्या वह मिनिंग दे रहे हैं देखे कि वह मिया से स्टार्ट होता है लिखा हो है कि now we will count to 12 and we will all keep still बोलते है कि अब हम बारा तक गिनेंगे यह पर पोईट जो है वह डारेक्ट हम रीडर से इंटराक्ट कर रहे हैं ठीक है रीडर्स को डारेक्ट बोल रहे हैं कि आब हम पोईट हमको बोल रहे हैं मेरेको आपको सब को बोल रहे है कि अब हम बारों तक गिनेंगे यह बारों तक गिनना तो सीफ एक बोलने का बात है बारों तक गिनेंगे मतलब थोड़े दिर बात अब हम लोग क्या हो जाएंगे we will all keep still हम लोग इस्टिल हो जाएंगे इस्टिल का मतलब समझते है कुछ भी activity नहीं करना इनक्ट ठीक है मतलब आप जो भी आप काम कर रहे है उसको रोग देना ठीक है stop और साती साथ क्या भी हो जाना silence हो जाना यह दो चीज़ पोईट बोलना चाहरे है यहां पर ठीक है इस्टिलनेस और साइलेंस यह दो यहां पर कीवर्ड है बहुत थोड़े दिर बात मतलब हम बाड़ तक गिनेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे इस्टिल हो जाएंगे यारी ना कुछ बोलेंगे और जो भी activity कर रह सो मच यहां पर पूछ चीज अंडरलाइन कर रहे हैं क्योंकि यह सब के ऊपर कोशन आता है इन सबका डीप मीनिंग है देखिए बहुत है कि एक बार सिफ एक बार इस और फेस ऑफ मतलब यह जो और एक्जिस्ट कर रहा है इस और पर ऐसा पहली बार एक बार के लिए सिफ क अच्वाइच कीजीए लेट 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 है जबलाव लेटट लेटास का में ही एक्जाम में पुश्ते हैं यह और नोग क्या होनकि हुजए हैं और आप भी साथ आग्टिविटी करें पयट चाहते हैं कि हम क्या करें सिफ एक बार के लिए इस अर्थ पर कोई भी जब हम लोग सांत रहेंगे तो हम क्या करेंगे कोई भी लैंग्वेज नहीं बोलेंगे और जब हम कोई भी लैंग्वेज नहीं बोलेंगे तो कोई पंगला बोल रहा है तिल्गू बोल रहा है कोई इंग्लीज बोल रहा है हिंदी बोल रहा है नेपाली बोल रहा है ठीक है ज आपको बता देंगे क्या कैशी याल रखना है तो यह जो language barrier है यह जब हम quiet हो जाएंगे l-n-g-u-a-g यह जो language barrier है जब हम quiet हो जाएंगे तो यह language barrier खतम हो जाएगा ठीके और हम जो सभी कि अलग-अलग language बोलने वाले लोग है यह हम लोग क्या हो जाएंगे यूनाइट हो जाएंगे ठीक है और यूनाइट होंगे तो हमारा जो पोएम का थीम है कि हम लोग आपस में एक mutual understanding develop करेंगे ठीक है चलिए तो पोएट हम रीडर्स को बोल रहेंगे एक बार के लिए इस अर्थ पर कोई भी language मत बोलिए और सिर्फ एक सेकेंड के लिए एक सेकेंड मतलब कुछ पल के लिए ही क्या कीजिए अपने arms को मूँव मत कीजिए आउस मतलब हमारे हाथ मतलब जो भी हम activity कर रहे है उस activity को आप डोग दीजिए थोड़े दिन के लिए ठीक है ना कुछ बोलिए ना कुछ करिए मतलब silence एंड श्टिलनेस यह पॉइट हमें करने को बोल रहे है ठीक है चूप रहे है वह भी बत खोलिए और कुछ activity भी मत करिए समझे इससे होगा क्या आपको बताई दिये चलिए इससे language barrier खत्म होगा और हम even big seem right हो जाएंगे आगे देखिए जब आप ऐसा करेंगे ना जब आप कोई भी लेंग्वेज नहीं बोले कोई भी activity नहीं करें तब क्या होगा वैसा जो पल होगा वो एक exotic moment होगा it would be an exotic moment exotic word का मतलब होता है rare ठीक है मतलब strange unfamiliar unfamiliar अच्छा में नहीं है तो ऐसा चीज जो अभी पहला बार हो रहा है ठीक है होता नहीं होगा तो एक exotic moment होगा moment मतलब पल हिंदी में इसका मिनी होता है पल यह जो पल होगा वो कुछ ही देरगा होगा ठीक है और विदाउट रस इसमें कोई हरबड़ी नहीं होगा क्या अभी हम लोग क्या है एक साइकल में चले जा रहे है सुबह उट के यह काम करना है for example student life के इन हाना है खाना है इसकून जाना है फिर आके टूशन जाना है जो भी है फिर खुबह करना है यह cycle पर आप चले जा रहे है चले जा रहे चले जा रहे ठीक है तो जब हम लोग यह दो activity कर लेंगे silent हो जाएंगे और activity को रोक देंगे तो यह काफी rare पल होगा ठीक है और ऐसा पल को मोमेंट वोला गया है वोमेंट मतलब कुछ ही दिर के लिए होगा शौर्ट डिवरेशन थिल लिए होगा ठीक है अब जिनकी बड़तों सिख बैठ के मेड़िटेशन या फिर इंट्रिश्पैक्सम तो नहीं कर सकते रहते न तो यह पल होगा जो इनेक्टिविटीविटी वाला पल है ये बीना किसी हड़िवरी के होगा थीक है इस पल में ना ही कोई इंजक्ष इंजक्ष होगीं इंजक्त्री निकल जाए तो यह हॉर्ण का आवाज, गारी का आवाज, ठीक है, बहुत टाइक का आवाज आएगा, तो यह noise and chaos, यह दोनों चीज खतम हो जाएगा, इस exotic moment में, समझे की नहीं, exam में पूछते हैं, इस exotic moment को explain कीजिए, तो यही सब चीज से आपको explain करना है, we would always together in a sudden strengthiness, इस exotic moment में, इस unfamiliar पल में, ठीक है, इस strange पल में, हम लोग क्या हो जाएगे, we will always together, हम सब human beings क्या हो जाएगे, unite हो जाएगे, क्योंकि हम लोग तो already silent हो चुके है, silent होने से जो हमारा language barrier था, वो खतम हो गया, ठीक है, और हम लोग activity अपना रोक दिये है, जिससे की, सारा हर जगा क्या है silence है, और हम लोग क्या हो जाए, unite हो रहे, in a sudden strangeness, और यह जो पल है, यह काफी strange है, अजीब सा पल है, क्योंकि यसा कभी पहले हुआ नहीं, ठीक है, और sudden है, अचानक से आया हुआ है, ठीक है, चलिए, उमीद करते हैं, आपको यहां तक तीन stanza के लिए, आज यावोफ कीज करते हैं, फिर point हमें, point जो है, वो कुछ idea को shift करते हैं, और कुछ और चीस से हमें समझाने को process करते हैं, देखे, वो example देते है, फिशर में का, जो भी मचवारे लोग है, जो cold sea में काम कर रहे थे, ठीक है, वो इस exotic moment में आप क्या करेंगे, would not harm whales, यह फिशर में का क्या है, whales को catch करना, मारना, ठीक है, तो यह फिशर में इस exotic moment में, यह काम करना, बन कर देंगे, वो इस whales को भी हाम करना, बन कर देंगे, तो इस exotic moment में देखिए, सिर्फ human beings को ही आराम नहीं मिल रहा है, बलकि, अर्थ पे जीते भी other life form जो exist कर रहे हैं, उनको भी थ्वा राहत मिलेगा, य और यह बें cold सी बताया गया है, कि ठंडे नदियों में, हम लोग इतना hard work कर रहे हैं, आसके time पर पता नहीं हमें कहां पहुचना है, ठीक है, कि हम लोग कुछ भी बिना सोचे संदे किये जा रहे हैं, तो इस exotic moment में, यह सब काम करना, हम बंद करेंगे, ठीक है, तो एक example हो ग खटा करने का process है, वो काफी tough का मांड जाता है, नमक जो है, वो skin को काफी damage कर देता है, ठीक है, तो वो इनसान जो इस नमक gathering का काम कर रहे है, वो अपने हाथों को देखेगा, वो हाथ जो काफी hurt हो चुके, हाथों से खून निकल रहा है, पिर भी वो काम किये जा रहा है, कि ठीक है, यह भी सोचता है कि उस काम का impact क्या परेगा, तो वो इनसान भी, मतलब हर ऐसा इनसान जो इतना hard work कर रहा है, वो इनसान भी फोड़े दरी के लिए silent होगा, और क्या करेगा, intro expect करेगा, intro expect को, spelling word हो गया, intro expect, ठीक है, इसको हम लोग यह भी बोल सकते है कि वो क्या करे करेगा, contemplate करेगा, contemplate, सब related word है, ठीक है, सब क्या होता है, सब का meaning, सोचना, ठीक है, कि जो हम activity कर रहे है, वो सही है कि नहीं, इसी को यह तीनों चीज भूलते है, ठीक है, ठीक है, आगे आजाए यह, अगला stanza है, फिर यहाँ पर poet जो है, वो idea shift करते है, अब वो example देते है, वोड के बारे बे, बलता है कि दोज, मतलब वे लोग, जो क्या कर रहे है, green words कर रहे है, green words मतलब, word with environment, human beings का बहुत सरा ऐसा activity है, जो environment को damage कर रहा है, ठीक है, तो human beings क्या करेंगे, चलिए, क्या करेंगे, आगे परेंगे, तो लिखा है कि वैसे लोग जो environment के साथ word कर रहे है, इनवर्मेंट को damage कर रहे है, वैसे लोग जो gas के साथ word कर रहे है, बहुत सारे chemicals बना रहे हैं, जिसे की, और जो वेगल से वो भी environment को pollute कर रहे है, ठीक है, तो वैसे लोग जो environment को gas से damage कर रहे है, वार्स विद फायर, जो bum बना के word लड रहे है, ठीक है, और इन सब वार्स का में जो victory होता है, ऐसा victory जिसमें कोई survivors उस victory को celebrate करने के लिए कोई जिनदा नहीं बचता है, ठीक है, यह सब वार्ड लड के, जो लोग जीत जाते हैं, और ऐसा जीत लेते हैं, कि वो जीत को celebrate करने के लिए कोई इनसान बचा नहीं है, ठीक है, तो वैसे सभी लोग क्या would put on clean clothes, यह सब लोग साफ कपड़ा पहनेंगे, अब साफ कपड़ा पहनेंगे, इसका बोलने का मतलब है, कि वो लोग अपना mindset को change करेंगे, ठीक है, and walk about with their brothers, और यह wars का काम चोड़ के, वो क्या करेंगे, यह idea को implement करेंगे, कि world में जीतने भी लोग है, सब उनके भाई है, त जाके सांधी से बैठेंगे, अब कुछ नहीं करना है, कुछ हासिल नहीं करना है, कुछ पैसा नहीं करना है, कुछ प्रपर्टी नहीं करना है, बस सांधी से बैठना है, बहुत काम कर लिए, ठीक है, तो यह यहापर वो meaning देने है, पुशिस कर रहे, समझे कि नहीं, यहाप यहां पर एक poetic device है जिसको बोलते है आईरनी आईरनी पोलने का मतलब होता है आप बोल तो कुछ लिखे हुए कुछ और है लेकिन इसका meaning कुछ और निकल रहा है यहां पर आप बोल रहे हैं कि जीत हासिल हुआ ठीक है लेकिन यह जीत का मतलब ही क्या है जिसमें कोई survivor कोई बच सब्सक्राइब करते हैं कि हम यह नहीं बोल रहे हैं कि आप एकदम ही काम दाम छोड़ दे बैढ़ जाए और दीन बार सिक मेडिटेशन करते हैं ऐसा हम नहीं बोल रहे हैं क्योंकि life का काम ही है life is what it is about life तो पूरा काम है activity का बगबत गीता में भी बुला गया है कि आप कर्म कीजिए ठीक है life में हमें कर्म तो करना है काम करना है आप इस्टडी करना है लेकिन थोड़ा दिमाग वाया आके ठीक है अन्दा दूल भीर के साथ मत चलिए फिर पॉर्ट आगे बोलते हैं कि I want no drug with death no drug with death मतलब no association with death वो death से कोई दिलन लेदना नहीं है पॉर्ट नहीं चाहते हैं कि आप एकदम इनक्टिव हो जाए और मरे हुए इंसान की तरह हो जाए ठीक है no drug with death का मीनिंग नीचे भी लिखा हुआ है यह रहा किसी के साथ पे no drug with होना मतलब refuse to associate refuse to deal with ठीक है उसके साथ associate तो poet यह पर death के से associate नहीं हो रहे है poet यह रहे है कि आप अबर जाएगे inactive हो जाएगे ठीक है फिर आगे देखिए if we were not so single-minded about keeping our lives moving and for once could do nothing perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death poet यह पर बोल रहे है कि हम लोग जो human beings है हम लोग इतना single-minded हो गए हम वाने दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल है कि रोज सुपर उटके भाग रहा है कहां भागना है नहीं पता सब इसकूल जा रहे है तो अगर जोब पर जाने का मन नहीं करेगा लेकिन आप तब भी जाएंगे ठीक है क्योंकि हम लोग के माइंड जो है वो फिक्स हो गिया है सिंगल माइंड है कि मैने के एंड में एंड में सेलरी मिलेगा ठीक है पैसा कमाना है सब के दिमाग में यही चीज चल रहा है ग्रो करना है ठीक है तो अगर हमारा दिमाग में इतना सिंगल माइंड नहीं होता और अगर हम सिफ एक बार के लिए सिफ कुछ नहीं करते अगर ठीक है तो क्या होता एक परहापस huge silence might interrupt this sadness तो अगर हम single-minded नहीं होते अगर हमारे mind में यह नहीं चलता है कि हमारा life में सिफ growth चाहिए सिफ life को चलाना है अगर ऐसा हमारा सोच नहीं होता और अगर हम कुछ भी नहीं करते कुई activity उतना नहीं करते तब ऐसे पल में क्या होता कि अ दुख दो कारण से हो रहा है human beings को पहला दुख इसलिए हो रहा है हम human beings को क्योंकि हम लोग अपने आपको ही नहीं समझ पार रहे और never understanding ourselves पहला रिजन तो यह साइडनेस होते का थीक है कि हम लोग खुदी नहीं समझ पार रहे कि हमें चाहिए क्या ठीक है और दूसरा दुख इस बात से है कि of threatening ourselves with death हम लोग मौत से काफी डर रहे है ठीक है आज काम नहीं करेंगे तो कल पुका मरना पड़ेगा ऐसा सोच हमारे अंदर डेवलाप हो गया है ठीक है तो यह दो चीज के कारण दुख है न यह दुख कब खतम होगा जब हम इतना single-minded नहीं होंगे ठीक है और एक बार के लिए silence और stillness को अपनाएंगे जब यह दो काम करेंगे तो यह हमारा दुख खतम हो जाएगा यह दुख चीज का दुख ठीक है फिर point यहाँ में और अपना एक idea shift करते हैं वो बोलते हैं कि हम लोग यह जो आइडिया है इंट्रेस्पेक्शन करने का silence और stillness का ठीक है यह तीनों चीज का आइडिया अर्थ से काफी अच्छे तरिके से ले सकते हैं अर्थ हमें यह तीनों चीज काफी अच्छे तरिके से सिखा सकता है कैसे देखिए विंटर्स का टाइम में क्या होत रहते हैं वो पत्ते जहर जाते हैं लगता है कि वह पेर मर चुका है ठीक है पत्ता ही नहीं है लेकिन जैसे ही spring season आता है वैसे ही अचानक से उस plant में उस ट्री में नहीं पत्ते आने रखते हैं वह यह आपकर लिखाए तो लगभग यह जो विंटर सीजन था ना कि विंटर स कर रहा था रिवाइब कर रहा था और इंट्रो एस्पेक्ट कर रहा था और जैसे ही सभी सही समय आया spring season आया वैसे ही यह वापस दुबाना energy के साथ अपना activity चालो कर दिया समझे कि नहीं तो silence stillness introspection का बहुत अच्छा चीज example अर्थ हमें शो करता है ठीक है वह यह आपर ल अब हम बारतर की देंगे and you keep quiet you मतलब हम readers poet हमें बोल रहें कि आप सांथ रहिए and I will go और हम चले जाएंगे और आप सांथ हो के क्या कीजिए intro inspection कीजिए बात अगरा है समझे की नहीं चलिए अब यहां पर दो चीज के ऊपर बहुत important question बनता है उससे पहले कुछ poetic device पर बात कर लेते हैं ठीक है देखियो कि पॉइटिक डिवाइस सबसे पहला तो मेरे को यह नजर में आ रहा है hurt hands at sound repeat or at the beginning तो क्या वाजाएगा alliteration ठीक है और भी कुछ-कुछ होगा यहां पर यहां पर देखिए we will we will बताइए कौन सा बहुत sound repeat ओड़ा at the beginning में तो alliteration हो गया ठीक है फिर आगे यहां पर जो सबसे important जो question बनता है वो यहां से बनता है इस standard में बहुत सारा poetic device है एक तो आपको बताई दिये irony उसके बाद दे ग्रीन वर्स क्या symbolize कर रहें तो यहां पर symbolism है ग्रीन मतलब environment के साथ word ठीक है तो यहां पर poetic device होगे symbolism यह याद रखिएगा उसके बाद war sweet war sound repeater at the beginning तो alliteration ठीक है फिर और दो और भी होगा छोटा मोटा लेगिन में इतना ही था ठीक है चलिए फिर और बात करते हैं कि दो य हो जाए stillness हो जाए क्या यह आज के टाइप पर possible है क्या हम लोग तो इनका जो आइडिया है यह सून के कोई fanciful आइडिया नहीं लगता है यह तो यह वर्ड देंगे आपको यह जो पैबल मेरेटर का आइडिया है silent और stillness अपनाना यह एक fanciful आइडिया नहीं लगता है सच इसमें ऐसा करना possible है क्या तो इसका answer होगा कि नहीं इनका idea fanciful नहीं है क्योंकि यह जो आइडिया दे रहे है ५िस्टिल्नेस का यह आज भी पाया क्या है relevant है क्योंकि इससे हमें फाइडा पाउचेगा ठीक है और जब इंट्रो एसपक्त करेंगे न कि जब इंट्रो इस्पे़्ट करेंगे इसका इंपर्टेंस है हम हमें डियलाइज होगा कि हम सो काम कर रहे हुअ KITना इनपर्टेंस है सब्सकżejorn ाइडियुaning सब्सक्राइब करना जो आइडिया है यह फैंसीपल नहीं है समझें कर proyecto है और दूसरा question यह बनता इस पर कि आज के डेट में सोचल मीडिया के जबाने में पैर्बन अरोरा का जो आइडिया है साइलेंस और इस्टिलनेस को इंक्लिमेंट करना यह क्या बहुत इसी है या फिर बहुत डिफीकल्ट है इस पर आपना व्यू एक्सप्रेस कीजिए इसकी उपर कोशन आता है तो द तो यह सोचल मीडिया का वजह से आज के टाइम पे साइलेंस रह पाना और इस्टिलनेस रह पाना कुछ काम नहीं करना बिना मोबाइल के रह पाना ठीक है कोई अक्तिविटी नहीं करना और इंट्रो एस्पेक्ट करना यह करना सच में एक डिफीकल्ट टास्क है इसमें आ रहे हम लोग constant stimulation में एक कोन स्टकμिल इसन का मतलब क्या होता है इसका मुतलब है कि लगाता है हमारे मोबाइल में들 कुछ न कुछ notification आता है इसंब पड़नी तो इन सब वोचा से हम लोग हमेसा excited रहते हमें सोचने का ही time नहीं मिलता है कि हम खुद के यह कुछ करें सुबह उठते ही 10 नीज आएगा और हमें सुनके कानों फिल लगना पड़ेगा ठीक है तो constant stimulation में आते हैं जिसके कारण still or quiet और introspect करवाना काफी difficult है ठीक है इसके अलावा लोगों में आसकल क्या develop होगी है और four more develop होगी है fear of missing out ठीक है लोग सोचते कि अगर हम social media whatsapp facebook यह सब अगर नहीं देखेंगे हमारे दोस्त क्या कर रहे हैं अगर हम यह सब चीज नहीं जानेंगे तो कहीं हम उनसे पीछे रह जाएंगे हम कहीं मिस कर जाएंगे ठीक है तो इस करण से भी लोग लगातार social media से करेक्टर रहते हैं और अपका introspection silence वाला पल गवा देते हैं ठीक है इसके अलावा जो हमारा attention span है ना किसी पी चीज़ पर ध्यान लगाने का समय वह हम लोग का क काफी कम हो गिया है वह काफी short हो गिया है ठीक है हम लोग एक चीज़ पर काफी कम समय के लिए फोकस कर पाते हैं जैसे कि for example आप लंबे विडियो कम देखते होंगे YouTube में उस्वाट ज्यादा देखते होंगे ठीक है क्यों क्योंकि हम कम समय तक ही किसी चीज़ पर फोकस कर सक पह Row तो आईज़न वह सकते हैं आप可म पेशन क्कोंपर्ट क्या प steeds लोग करने से को इन्टाम करने करने का ही चीज करना वह मिस्लीक बांब सब सकते हैं कि पोए का जो ऐडिया है इसको इंप्लीमेंट करना डिरुपिकल्ट है अब याद रखेगे कि ऊप डिफिकल्ट बोल रहे हैं इंप्लिमेंट कर सकते हैं बाता घरा है समझे कि नहीं तो इतना चिसल आप इस एसमुज लिए सिप समझ के रख दीजिए इसका तो सारा आपको मैंने वेबसाइट पर मिल जाएगा ठीक है वहाँ पर जाके आप इसको प्रिपर कर लीजेगा बस इतना ही था यह पोएब उमीद करते हैं आपको समझ में आगया होगा वीडियो अचलागा आपको जुरूर एक लाइक कर दीजिएगा कोई डाउट कन्फूजन है तो कमेंट करके जुरूर बताइएगा आप पूसिस करेंगे वह आपके एंसर देने का और चैनल पर नहीं है दो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ठीक है और भी वीडियो से चैनल पर आपको जुरूर वहाँ पर हेल्प मिलेगा चिर्क है मिलते हैं बॉसल किसी और वीडियो में अपकली लाइब आपक और आपके एंट तखाएब पुरूर लाइवाईखाण पज्चत देखेर वीडियो से पडसितमें लाइफाब भी कर लाईब शक्तली कर लेकाएब चैनल पर आपके एंटकली लाइब एंसर दूस्क लाइब इन कर ऑपके लाइब